नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताऊंगा धानी के बारे में। ऐप एक बार फिर से अपडेट हुआ है, एक अच्छी अपडेट है। अब तक का मुझे लगता है जब जो मैंने दो या तीन बार अपडेट देखे हैं जिसमें से ये सबसे ज़्यादा अच्छा अपडेट मुझे लगा है, क्योंकि इसमें अब आप शॉपिंग भी कर सकेंगे इसी ऐप से। डायरेक्ट आप जाके नया ऑप्शन आया है और उससे आप डायरेक्ट शॉपिंग कर सकेंगे एक ही बटन पर। Amazon, Flipkart, Big Basket, Grofers और आप उसी में स्विगी भी है, अर्बन क्लैप है, तो कई सारे ऑप्शन है, वो आपको मैं चल के दिखाने वाला हूँ स्क्रीन पर। तो नया अपडेट ये है और इसकी पेमेंट जो होगी वो dhani one freedom card से होगी। और साथ ही साथ आपको बता दूँ वहाँ पे एक ऑप्शन भी है, वहाँ पे चूज़ करने का ऑप्शन भी आपको मिलता है और dhani one freedom card से आप डायरेक्ट ही पेमेंट कर पाएंगे। तो चलिए बताता हूँ और डिटेल में आप समझ लीजिए कैसे आप शॉपिंग कर सकते हैं। नया अपडेट है और और भी कई चेंजेस हैं जो कि आपको मुझे लगता है देख लेना चाहिए अगर आप यूज़ कर रहे हैं धानी ऐप। तो इस वीडियो को पहली बार देख रहे थे तो लाइक कर देना, चैनल को लेना सब्सक्राइब। चलिए चल के स्क्रीन पर देख लीजिए क्या अपडेट है, कैसे आपको बेनिफिट होने वाला है। तो दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आप होम पेज पे देखेंगे कि इस तरह से कुछ अपडेट हुआ है। आपको समझ नहीं आएगा कि आ, क्या अपडेट हुआ है। आपको बताना चाहूँगा प्रोफाइल में आप जैसे ही जाएंगे यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन ऐड हो गया। दो अपडेट आपको दिखाना चाहूँगा हुए हैं, रिवार्ड और मोर यहाँ पर ऑप्शन आ गया है आपके प्रोफाइल में जाने के बाद। वहाँ से आप जो गेमिंग वाला था, जो रिवार्ड पहले नीचे आपको ऑप्शंस नज़र आता था, लेकिन अब आपको ये प्रोफाइल में जा कर के यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद बैक जाना चाहूँगा और आपको दिखाना चाहूँगा एक और अपडेट। ये आपको प्रोफाइल में जाना है, वहाँ पर मिलेगा। अब नीचे यहाँ पे आप देखेंगे, देखिए होम के बाद ही जस्ट शॉपिंग वाला ऑप्शन आया है, जो कि बहुत ही अच्छा अपडेट है। यहाँ पर आप डायरेक्ट ही पेमेंट कर पाएंगे अपने कार्ड से ही, जिसमें आपका बैलेंस है, जिसमें आपका क्रेडिट लिमिट है। उसके बाद आपको दिखाना चाहूँगा, देखिए यहाँ पर अमेज़ोन से भी आप कर सकते हैं, फ्लिपकार्ट है, मिंत्रा है, स्नैपडील है। तो देखिए अमेज़ोन पे कोई भी प्रोडक्ट होगा, नीचे देखिए आप pay with Dhani one freedom card, यानी कि यहाँ dhani one freedom card से ही आप डायरेक्ट पेमेंट भी यहीं से हो जाएगी। और जो ये साइट है वो लिंक की गई है अमेज़ोन की, फ्लिपकार्ट की, जो भी आपको यहाँ पर ऑप्शंस दिखने को मिल रहा है। अब यहाँ से क्या होगा कि डायरेक्ट आप यहाँ से पेमेंट कर देंगे। और जाहिर सी बात है कि क्योंकि Dhani one freedom card zero percent interest rate है, तो उसी के हिसाब से जो ईएमआई भी होगी मुझे लगता है वो शायद जी नो कॉस्ट ईएमआई ही आपकी बनेगी कुछ मंथ तक, यानी कि तीन महीने या फिर छः महीने जो भी हो। हो सकता है ये भी टर्म एंड कंडीशंस हो कि तीन महीने आपकी नो कॉस्ट बनेगी और अगर उससे ज़्यादा लेते हैं तो आपकी ईएमआई पे इंटरेस्ट लगेगा। तो जैसे कि एक एक करके मैं आपको क्लिक करके दिखा रहा हूँ कि साइट्स जो हैं वो सारी यहाँ पर लिंक कर दी गई हैं। अब बात करूँ कि मैं अपने कार्ड की, तो dhani one freedom card आपको पता ही होगा, अगर वीडियो आप रेगुलर देखते हैं तो अभी एक्टिवेट नहीं है मेरा, नहीं तो आपको मैं कोई ना कोई ऑर्डर करके प्रैक्टिकल ज़रूर आपको दिखा देता। बाकी आप आप करेंगे तो dhani one freedom card से देखिए यहाँ पे तीन डॉट है, उसको ऊपर आप दबाएंगे तो वहाँ पर पे धानी का भी ऑप्शन आ रहा है और एक रीलोड पेज का ऑप्शन आ रहा है। तो यानी कि उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको लेके चला जाएगा। देखिए आप पेंडिंग अमाउंट ही अभी मेरा है यहाँ पर 1500 समथिंग, और मैंने कार्ड भी एक्टिवेट नहीं किया है अभी, और ना ही इनकी हायर लिमिट ली है, क्योंकि अभी मुझे रिक्वायरमेंट ही नहीं है तो मैं क्यों लूँ। तो ये चीज़ है। तो ये जो अपडेट है, शॉपिंग वाला अपडेट है, ये मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि यहाँ से आप डायरेक्ट नो कॉस्ट ईएमआई वाले भी फ़ायदा मुझे लगता है उठा पाएंगे आप। और कमेंट कर देना अगर किसी ने ऑलरेडी ऑर्डर किया है और उसे नो कॉस्ट ईएमआई पर जो है ऑर्डर प्लेस करने का ऑप्शन मिला है। इस वीडियो के लिए इतना ही। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना।